Hello friend, good morning, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब लोग? तो आज जो है है इक्कीस जनवरी और शाम का समय हो रहा है, करीब शाम के पाँच साढ़े पाँच का टाइम हो रहा है। और अभी देखिए मित्तल जो है स्कूल से तो घर आ चुकी थी दोपहर को ही, लेकिन ट्यूशन की आज जो है उसकी छुट्टी रखी है, क्योंकि सोसाइटी में जो है आज है राम जी का बहुत ही बड़ा फंक्शन, क्योंकि राम जी आने वाले हैं उसी खुशी में जो है सोसाइटी में बहुत ही बड़ा फंक्शन रखा है और बहुत ही बड़ी जो है आज राम जी की यात्रा निकलने वाली है। तो आप देख सकते हैं कि सोसाइटी के जो सभी लोग हैं वो सभी इकट्ठा हो चुके हैं, बहुत ही खुशी का माहौल है और यहाँ पर बहुत ही अच्छा सा डेकोरेशन वगैरह हो रहा है और मंदिर ये बना हुआ है जिसमें हर फंक्शन जो होता है सबका जो है यहाँ पर मंदिर एक साथ में बना हुआ है। और ये देख सकते हैं आप, एक बहुत ही प्यारी सी फूलों की रंगोली भी बन चुकी है जिसमें श्री राम ओम लिखा हुआ है। और ये देखिए, ये हमारा छोटा सा प्यारा सा यहाँ पर मंदिर बना हुआ है जहाँ पर जो है नवरात्रि वगैरह जो भी होती हैं वो यहीं पे जो है हम लोग मनाते हैं। और देखिए बड़े बड़े बुजुर्ग वगैरह लोग हैं वो भी यहाँ पर आके बैठ चुके हैं, लेकिन राम जी जो हैं वो अभी तक नहीं आए हैं, उनकी जो मूर्ति है वो लेके आने वाले हैं। तो अभी देखिए सभी लोग जो है यहाँ पर गेट पे आ चुके हैं, बहुत ही मतलब बहुत ही भारी संख्या में यहाँ पर लोग इकट्ठा हो चुके हैं। सोसाइटी के तो लोग हैं ही, बाहर से भी जैसे जैसे लोगों को पता चला है तो सभी लोग जो हैं यहाँ पर आ चुके हैं, महिलाएं हैं, बच्चे हैं और सभी जो लोग जो हैं राम जी की जय जयकार करते हुए यहाँ पर आ चुके हैं। तो अभी जो है यहाँ पर हम कर रहे हैं राम जी का इंतज़ार, क्योंकि राम जी जो है अभी आने वाले हैं। तो लीजिए फ्रेंड, आपका जो है यहाँ पर इंतज़ार भी ख़त्म हो चुका है। जय श्री राम का नारा लगाते हुए यहाँ पर राम जी जो हैं वो पधार चुके हैं और इनका रथ भी आप देख सकते हैं, रथ इस साथ में जो है वो आ गया है। थोड़ी सी मैं प्यारी सी आपको झलक भी यहाँ पर दिखा दूंगी। भीड़ काफ़ी ज़्यादा है, मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं जो है आपके साथ में अच्छा सा जो है राम जी का फ़ोटो वगैरह जो है शेयर कर सकूँ, वीडियो बना सकूँ। तो देखिए सभी लोग जो यहाँ पर वीडियो वगैरह भी बना रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए राम जी हमारे पधार चुके हैं और पंडित जी भी यहाँ पर खड़े हैं जो पूजा की थाली वगैरह यहाँ पर हाथ में लिए हुए हैं। तो सबसे पहले जो है यहाँ पर पंडित जी राम जी को तिलक करेंगे, उसके बाद जो है वो गेट के अंदर उनका प्रवेश होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर जैसे ही राम जी पधारे हैं, मित्तल यहाँ पर बीच में ही आके उसने जो सबसे पहले जो है राम जी के पैर छुए हैं, बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रही थी। ये देखिए, ये हमारे राम जी, सीता जी, लक्ष्मण जी और इन्हीं के साथ में हनुमान जी। और ये देखिए मित्तल टोपी पहनकर सबसे पहले उसने जो है पैर छू लिए हैं। मुझे भी यहाँ पर पैर छूने का बिल्कुल भी मौका नहीं मिला। तो मैं जब मंदिर में राम जी की जब स्थापना की तब मैंने वहाँ पर उनके जो है पैर छुए हैं। और रथ भी आप देख सकते हैं फ्रेंड, कितना प्यारा यहाँ पर जो है रथ की भी सजावट हुई है। सबसे पहले मंदिर में करेंगे स्थापना, उसके बाद में देखिए रथ में अभी जो है मंदिर में स्थापना करने के बाद रथ में भी इनकी स्थापना हो चुकी है। उसके बाद में बहुत ही अच्छी सी शोभा होगी, यात्रा निकलेगी। तो आप देख सकते हैं जो हमने रंगोली बनाई थी वो यहाँ पर जो है सबने दीपक जला दिए हैं। हम अपने अपने घर से सब एक एक दीपक लेकर के आए थे और जिसको आरती में यहाँ पर हिस्सा लेना था वो आरती भी लेकर आए थे। तो मैं भी यहाँ पर आरती की थाली लेके आ चुकी थी जिसमें मैंने पांच दीपक ले लिए थे। तो रंगोली के चारों तरफ दीपक जलाने के बाद देखिए अभी जो है हो रही है राम जी की स्थापना। राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान जी की अभी स्थापना हो रही है। तो देखिए स्थापना के बाद जो है हम लोग वहाँ पर आरती पूजा सभी कुछ जो है हमारी ख़त्म हो चुकी है।
मित्तल भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा खुश नजर आ रहे हैं। क्यों मित्तल? जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम।
जैसे जय श्री राम। और मुझे इतनी चॉकलेट मिली है ना।
हम्म। तो फ्रेंड्स अभी घर आ चुके हैं, पूजा वगैरह हो चुकी है। राम जी के आरती मैंने यहाँ पर थाली ला के रख दी है। खूब सारा हम लोगों ने एंजॉय किया है। तो बोलिए जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम।
तो फ्रेंड अभी जो है शाम का समय हो रहा है, मैं किचन में आ चुकी हूँ और सच में आज का दिन जो है बहुत ही अच्छा रहा, बहुत ही शानदार मज़ा आया सभी को। मित्तल को सबसे ज़्यादा मज़ा आ गया था और इसी खुशी में जो है मित्तल ने आज बोला है कि मम्मा कुछ स्पेशल सा खाने में बना दो। तो जो है इसी खुशी में आज मैं बना रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्ती रेसिपी आपके साथ में शेयर करूँगी। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। उसके लिए मैंने यहाँ पर दो कप मैदा ले लिया है, थोड़ा सा घी डाला है अंदर, अजवाइन डाला है, नमक डाला है और अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये रेसिपी बनाने के लिए आप यहाँ पर मोयन में तेल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन घी से बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्ट बनता है। तो एक बार आप इस तरह से ट्राई ज़रूर कीजिए फ्रेंड। तो मैंने थोड़ा सा घी ले लिया था, थोड़ा सा घी कम मुझे लगा तो थोड़ा सा मैंने और डाल दिया था। तो इसी तरह से टोटल हमारा जो है यहाँ पर चार चम्मच घी लगा है। तो अभी जो है डो हमारा इस तरह से परफेक्ट हो चुका है। ऐसा ही हमारा जो है डो होना चाहिए। तो अभी हम नॉर्मल पानी से एक सख्त डो लगाकर तैयार करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, एक साथ में पानी नहीं डालें। अगर एक साथ में आप पानी डालेंगे तो आटा आपका जो है नरम हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एकदम सख्त आटा लगाकर तैयार करना है। आटे को हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। टाइम ज़्यादा है तो आधे घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। अभी दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर छः मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। जब हम राम जी का रैली देखने के लिए गए थे तो उससे दो घंटे पहले जो है मैंने आलू को उबाल लिया था। और जब तक तो हम वापस आए हैं तब तो देखिए आलू भी जो है अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। वो इसी तरह के होने चाहिए ताकि इसके अंदर से जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सोख हो जाए। अभी हम आलू को इस तरह से रफली तोड़ लेंगे। तो फ्रेंड आज मैं आपके साथ में बहुत ही ज़बरदस्त सा जो है समोसे की रेसिपी शेयर करूँगी, जो बहुत टेस्टी बनती है और झटपट बन के रेडी हो जाएगी। एक साथ में आप जो है आठ समोसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, ऐसा तरीका शेयर करूँगी। तो अभी देखिए कढ़ाई ले ली है, इसके अंदर हम डालेंगे एक चम्मच तेल। ज़्यादा तेल की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। थोड़ी सी राई डालेंगे, आधा छोटी चम्मच के करीब धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच, एक कटोरी मैंने यहाँ पर मटर ले लिया है। आप चाहे तो यहाँ पर हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं, बड़ों के लिए बना रहे हैं तो। मैं आज ये जो है बच्चों के लिए बना रही हूँ। अभी मैंने थोड़ी सी आधा चम्मच के करीब कसूरी मेथी को क्रश करके डाल दिया है। थोड़ा सा मैंने दो पिंच के करीब डाला है अजवाइन, इससे समोसे में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये देखिए यहाँ पर डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, क्योंकि मैंने हरी मिर्ची नहीं डाली है तो आप हरी मिर्ची भी डाल सकते हैं। आधा छोटी चम्मच मैंने लाल मिर्ची डाली है। एक चम्मच भर के मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया है। स्वाद के अनुसार नमक नमक कम ही डालें, क्योंकि जब हमने आलू उबाला था उसके अंदर भी हमने नमक डाला था। आधा छोटी चम्मच से भी कम हमने डाला है यहाँ पर काला नमक। इससे समोसे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो अभी देखिए जो हमने आलू मैश करके रखे थे वो सारे इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से हम यहाँ पर सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। करीबन हमें जो है आधा मिनट तक इस मसाले को अच्छे से भूनना है। पानी वगैरह इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं डालें। तो ये देखिए मसाला जो है हमारा आधा मिनट हो चुका है। मसाले से अंदर से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर गरम मसाला भी डाल दिया था, तो स्किप हो गया था मेरा। तो मसाले को अभी हम साइड में रखेंगे और आटे को देख लेते हैं। तो आटा हमारा फूल करके अच्छे से सेट हो चुका है। अभी हम आटे को थोड़ा सा अच्छे से मसलेंगे। तो प्लेटफॉर्म को मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया था पहले ही। यहाँ पर थोड़ा सा डालेंगे ऑयल और आटे को इसके ऊपर रखकर हम दो से तीन मिनट के लिए दोनों हाथों से अच्छे से इसको मसलेंगे फ्रेंड, ताकि आटा हमारा अच्छे से चिकना हो जाए और समोसा हमारे इससे बहुत ही खस्ता बनेगा। तो अभी देखिए मैंने लोयों को तीन भाग में डिवाइड कर लिया है। सबसे पहले को हम लोई बनाएंगे और दो लोई को हम साइड में ढककर रख देंगे। आटा हमारा सूखना नहीं चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से हम जो है इसकी एक बड़ी लोई बनाकर तैयार करेंगे। और देखिए बड़ी सी रोटी मैंने यहाँ पर पतली सी बेल ली है, इसको ज़्यादा मोटा ना रखें। एक मैंने यहाँ पर चाकू ले लिया है, तो इस तरह से हम काटेंगे। तो मैंने इसको आठ भागों में रोटी को डिवाइड कर लिया है, आप देख सकते हैं आठ ही भाग हमारे एकदम सेम है। अभी मैंने आलू के इस तरह से गोले बनाकर पहले ही रख दिए थे। छोटे छोटे बॉल बनाने हैं, ज़्यादा बॉल बड़े नहीं बनाए क्योंकि ये मिनी समोसे हैं। अभी मैंने एक कटोरी में ले लिया यहाँ पर पानी। पानी को हम तीनों तरफ अच्छे से लगा देंगे समोसे के। और देखिए एक छोर को हम पकड़ते हुए इस तरह से लगाएंगे और दूसरे को इसके ऊपर अच्छे से हम जो है इसको कवर कर देंगे और तीसरे कवर को हम इस तरह से पकड़ लगा करके अच्छे से इसको पैक कर देंगे। किसी भी तरफ से खुला नहीं रहना चाहिए, नहीं तो इसके अंदर ऑयल जो है वो चला जाता है। तो अच्छे से पानी लगाया तो आराम से पैक हो जाता है। तो इसी तरह से देखिए फ्रेंड्स सारे समोसे बनाकर तैयार कर देंगे। एक मैं यहाँ पर आपको और दिखा देती हूँ। अच्छे से पानी लगाना है तीनों साइड में। उसके बाद जो है एक छोर पकड़ते हुए इस तरफ और दूसरा उसके ऊपर और तीसरे को हम दोनों के ऊपर इस तरह से करेंगे। तो देखिए हमारा समोसा जो है वो बनके रेडी हो जाएगा। तो सारे समोसे हम इसी तरह से बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इतने से बैटर से हमारे जो हैं वो सोलह समोसे बनकर रेडी हो चुके हैं और एक लोहे का आटा हमारा बच गया था, तो उसका मैं आगे आपको बताऊंगी कैसे यूज़ करना है।
तो ये देखिए तेल मैंने यहाँ पर गर्म करने के लिए रख दिया है। हल्का सा तेल हमारा गर्म हुआ है, ज़्यादा तेल यहाँ पर गर्म नहीं चाहिए। तो देखिए एक एक समोसा यहाँ पर डालते जाएंगे, एक साथ में ज़्यादा समोसे नहीं डालें। यहाँ पर मैं आठ समोसे डाल रही हूँ। तो हल्का हल्का सा जो है समोसों को हम सिकने देंगे। अभी मेरी गैस की फ्लेम हमारी यहाँ पर मीडियम रहेगी। उसके बाद हम इसको जो है लो टू मीडियम पर करेंगे। एक बार के समोसे के तलने में हमें फ्रेंड्स सात से आठ मिनट का टाइम लगेगा। तो ये देखिए हल्का सा एक मिनट हो गया है। एक मिनट के बाद समोसों को हम नीचे से पक चुके हैं तो हम उसको उल्टा कर देंगे और दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए समोसे को हम अच्छे से गोल्डन फ्राई होने तक पकाना है हमें। तो चारों बाजू समोसा हमारा अच्छे से पके, इसके लिए आप जो है दो से तीन बार इसको उलट पुलट करते रहिए। और समोसे हमारे देखिए अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं। तो एक मिनट यहाँ पर और लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड एक मिनट फिर से हो चुका है और समोसे का आप कलर देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। अभी हम इसको आधा मिनट और पकाएंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स समोसा हमारा बनके रेडी हो चुका है। एकदम क्रिस्पी खस्ता समोसा बना है, मार्केट से भी टेस्टी ये समोसा। अगर आपने इस बार इस तरह से समोसा बना के ट्राई किया तो मेरी गारंटी है कि आप जो है मार्केट से लाना भूल जाएंगे। ये समोसे इतने टेस्ट बनते हैं। तो देखिए फिर से मैं आपको एक बार और दिखा देती हूँ। पीछे हमारे जो आठ समोसे बचे हैं वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं। इसको भी जो है सेम तरीके से हम फ्राई कर देंगे। सात से आठ मिनट का टाइम लगेगा बहुत ही आसानी से। और आप देख सकते हैं एक भी समोसा हमारा फटा नहीं यहाँ पर, क्योंकि हमने इसको अच्छे से पैक किया था। और समोसे फ्रेंड्स सच में जब मैंने ये मैंने बच्चों के लिए बनाए हैं, जब मैंने ये समोसे बच्चों को खिलाए थे तो बच्चों को तो मज़ा ही आ गया था। तो ये लीजिए बाकी के समोसे भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। तो सारे समोसे इसी तरह से बना के तैयार कर लेने हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स सारे समोसे बन के रेडी हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितने क्रिस्पी और खस्ता समोसे लग रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर एक तोड़ के भी दिखाऊंगी। तो अभी हम लगाएंगे इसकी प्लेट। तो समोसा रखेंगे, इसके साथ में आप चटनी बना सकते हैं, कोई भी चटनी आप एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ग्रीन चटनी और टमाटर केचप रखा है, क्योंकि बच्चों को टमाटर केचप ही ज़्यादा पसंद आता है। तो आपने देखा, मैंने आपको तोड़ के दिखाया है समोसा हमारा कितना खस्ता बनाया है। एक मैं आपको यहाँ पर खा के भी दिखाऊंगी। सच में गाइस आप विश्वास नहीं करेंगे, बहुत टेस्ट बना था, बहुत ही टेस्टी खस्ता तो इतना बना था। और आप देख सकते हैं एक बूंद भी जो है इसने ऑयल को सोख नहीं किया है। ऑयली ऑयली बिल्कुल भी हमारे समोसे नहीं लग रहे हैं।
तो फ्रेंड देखिए अभी समोसे बन चुके हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं और मित्तल के लिए लेके जा रही हूँ और मित्तल इंतज़ार कर रही है समोसों के लिए। कैसा बना बेटा समोसा, टेस्ट करके बताओ। टेस्टी बना है? कितना टेस्टी? बहुत टेस्टी। और देखिए मित्तल के पापा भी आ चुके हैं साथ में।
चौधरी साहब आप टेस्ट करके बताओ कैसा लगा?
बहुत बढ़िया शानदार है।
तो गाइस बहुत ही अच्छा बना है, आप भी लोग आ जाइए खाने के लिए।
बाहर से ज़्यादा घर का अच्छा है स्वादिष्ट है।
बाहर से ज़्यादा घर का अच्छा लगा है।
तो अभी आपने देखा फ्रेंड, मित्तल और उसके पापा दोनों को ही समोसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आए और मैंने आस पड़ोस के बच्चों के लिए भी बनाया था तो उनको भी मैंने खिलाया है, उनको भी समोसा बहुत ज़्यादा पसंद आया है। तो अभी मैंने आपको बताया था कि एक लोई हमारी जो है पीछे बच गई थी, तो उसका हम कैसे यूज करेंगे। बहुत बार हम समोसे वगैरह बनाते हैं तो आटा थोड़ा बहुत जो है पीछे बच जाता है, तो अगर आपका भी आटा इस तरह से बच जाए तो आप इस तरह से उसका यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसकी लोई बना ली है, इसको भी हम बड़ी साइज़ में बेल लेंगे, लेकिन इसको ज़्यादा पतला नहीं रखना है, हल्का सा मैं इसको मोटा रखूँगी। तो ये देखिए रोटी हमारी यहाँ पर बेल चुकी है। तो अभी मैंने यहाँ पर चाकू ले लिया है और चाकू की मदद से आधा इंच की दूरी पर यहाँ पर इस तरह से कट लगा देंगे। तो एक बार मैंने लंबाई में कट लगाया है और दूसरी बार फिर से इसको जो है चौकोर हम काट देंगे। जिस तरह से हम मठरी वगैरह बनाते हैं तो शक्कर पारे जैसे बनाते हैं उसी तरह से मैंने इसको काट दिया है। तो ये आज हम जो है इसके बचे हुए आटे के शक्कर पारे बना रहे हैं। तो ये नमकीन शक्कर पारे बनेंगे क्योंकि इसके अंदर अजवाइन डाला हुआ है, नमक डाला हुआ है और हमने इसके अंदर घी का मोयन भी डाला है। तो ये नमक पारे जो हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो एक बार जो है आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। तो सारे नमक पारे जो है इसी तरह से बनाकर दूसरी तरफ मैंने यहाँ पर तेल भी गर्म कर दिया है। तो तेल हमारा हल्का हल्का सा गर्म हो जाए उसके बाद में नमक पारों को इसके अंदर डाल देंगे। वीडियो थोड़ा सा मेरा स्किप हो गया था, कैमरा मैंने ऑन किया था लेकिन बीच में जो है कैमरा बंद हो गया। तो जो है इस नमक पारों को हमें हल्की आंच पर इसको फ्राई करना है। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बहुत ही, और ज़्यादा इसको तलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो फ्रेंड बहुत ही आसान सी रेसिपी है। वीडियो अच्छा लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। और कल का वीडियो जो फ्रेंड देखना बिल्कुल नहीं भूले हैं। कल है हमारे राम जी के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा, तो बहुत ही सरप्राइज सा वीडियो आपके साथ मैं शेयर करूंगी। किस किस से कैसे कैसे जो है हमने तैयारियां की हैं, क्या क्या हमने डेकोरेट वगैरह किया है, सब कुछ आपके साथ में शेयर होगा। तो एक बंच को मैंने फ्राई कर दिया था, ये दूसरा बंच, और एक रोटी से भी हमारे काफ़ी जो है नमक पारे बनकर रेडी हुए थे। तो सारे नमक पारे हमारे यहाँ पर बनके रेडी हो चुके हैं। तीन से चार मिनट का टाइम लगता है इनको फ्राई होने में। एक बार बनाकर आप इनको लंबे समय तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज का वीडियो यहीं तक का था। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ।